नमस्कार दोस्तों, वैलकम टुश्टडी वित नीलम, आज हम डिसकस करेंगे भारत और मध्धेशाई देशों के बीच में 18 से 19 दिसंबर 2021 के बीच में एक तीसरी मंत्री स्थरिये वारता आजित की गई थी और इसी के साथ साथ पाकिस्तान में जो मुस्लिम देशों का संगर आई यो सी जिसमें 56 देश हैं वो सदश हैं उनकी तरब से एक बेठक पाकिस्तान के अध्धक चिता में आजित की गई जिसका मुक्षे विशे भी अफगानिस्तान था वहां उस बेठक में इन पाचो मध्धेशाई देशों को भी आमंत्रित किया गया था क्योंकि ये भी म पर भारत को अपनी तवज्जों दी है चली तो जानते हैं इस मीटिंग के बारे में हाली में भारत और मध्धेशाई देशों में डायलोग इस तरकी तीसरे संस्क्रण संपन्नी हुआ है यहां आप मैप में देख रहे हैं कजाकिस्तान उजवेकिस्तान तुर्कमेनिस्तान किर्गिस्तान और तजाकिस्तान मैप इसलिए आपको दिखाया जा रहा है कि आप समझ सकें कि ये पाँचों जो देशें ये लेंड लॉग्ड हैं इनकी किसी भी अंतराष्टी समुद्री सीमा से सीमा नहीं लगती है जिससे वैपार यहां इन देशों कम हैं समुद्री वै किर्गिस्तान तजाकिस्तान ओकी इनके साथ भारत की विदेश मंतरी जिस संकर ने भारत का नाहीं दिल्ली में आज सागर से किन किन मद्ध इशाई देशों की सीमा लगती है तो यहाँ आप देख रहे हैं कजाकिस्तान है और तुर्कमेनिस्तान है इनकी सीमा किस से लगती है कैस्पियन सागर से लगती है और अरल सागर इनके मद्ध में यहां इस्तित है ओके यह क्या है अरल सी है तो देखिया उजव मद्धे शाई देशों के विदेश मंतरी भारत में उपस्तित हुए अब भारत इन देशों के साथ connectivity वैपार वानेज को बढ़ाराना चाहता है जो कि वैपार भारत का इन देशों से बहुत ही कम है जो होना बहुत जादा चाहिए था तो इसके लिए जो रुकावट हमारे साम पर पहुचाना चाहते हैं जैसे अभी गेहू पहुचाना था और जो मीट पहुचाना था तो इन सब में पाकिस्तान बाधा के रूप में खड़ा रहा तो हमने क्या सोचा है कि जो हमने इरान में बंदरगा डबलब किया है चाहबार बंदरगा इसके माध्यम से अफगानि देशों ने मिलकर अफगानिस्तान में समाविसी सरकार बनाने पर जोड दिया समाविसी सरकार का मतलब यहाँ पर यह है इन देशों की तरफ से कि अफगानिस्तान में जो तालीवान है इसके दुआरा एक निर्वाचिस सरकार का गठन किया जाए और इसके साथ ही इस सरकार मे जो अफगानिस्तान के आम लोगों के साथ ही जो वहां की महिलाएं हैं उन्हें भी साशन प्रसाशन में भागेदारी दी जाए इसके साथ ही भारत ने इरान इसे चाहाबार बंदरगा के मद्दे इशिया के साथ वेपार के इस्तमाल की बात कही है मद्धेशाय के यहां पाचो देश लेंड लॉक्ट हैं इनकी कोई समुद्रे सीमा नहीं है इस बेइठक में भारत की विदेश मंतरी S.J. संकर के 4C idea 4C में Commerce, Capacity Enhancement, Connectivity और Contact पर बात हुई है ताकि इन मद्धेशाय देशों के मद्धे वैपार को बढ़ावा दिया जा सके भारत और मद्धेशाय देशों के वीच वैपार की बात की जाए तो यहां वर्तमान में मातर 2Billion Dollar से भी कम है इस 2Billion Dollar के बेपार में अधिकांस हिस्सा कजकिस्तान से भारत को आने वाले तेलका है भारत मद्धेशाय देशों के तीसरे वारता संसकरण में High Impact Community Development Project पर चर्चा हुई है भारत और मद्धेशाय देशों के बीच High Impact Community Development Project पर समझोते पर हस्ताक्षर हुए जिसके अंतर्गत मद्धेशाय देशों में सामझे कार्थिक विकास होगा इस प्रजेक्ट के लिए अधिकांस हिस्सा भारत के द्वारा अनुदान या ग्रांट के तोर पर दिया जाएगा जिससे भारत की इन देशों में जो साख है वो बन सके इस वारता में सायुक्त राष्ट सुरक्षा परिशत के प्रस्ताव 2593 के महत उपर भी बात की गई यहां प्रस्ताव इस बात पर जोड़ देता है कि अफगानिस्तान की भूमी जो है उसकी जो भूमी का है उसका इस्तमाल आतंगवादियों के लिए सरण प्रसिक्षन और प्लानिंग के लिए ना हो भविश्य में जिससे यह मद्धेशाई देश और भारत की जो सुरक्षा है वो खत्रे में ना पड़े इंडिया सैंट्रल एशिया डायलोग की पहली बेठक 2019 में उजवेकिस्तान में आयोजित की गई थी और दूसरी बेठक 2020 में COVID-19 की कारण वर्च्वली आयोजित हुई थी और तीसरी बेठक 2021 में नई दिल्ली में आयोजित हुई और नया डबलप्मेंट ये हुआ है कि विदेश मंतरियों की बेठक के बाद भारत ने इन पांचों मद्देशाई देशों के राष्ट पतियों को भारत के गरतंत दिवस 2022 के लिए आमंतरित किया है ये बहुत ही बड़ा भारत का जो डबलप्मेंट है इस छेत्र में अपनी साख स्थापित करने का तो अगर इस मद्देशाई और भारत को लेकर कोई और डबलप्मेंट होता है तो इस पर आगे जो अपडेट आती है इसके अकोर्डिंग हम वीडियो लेकर आएंगे अगर आपको लेक्चर पसंद आये तो लेक्चर को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चनल को फटा फट से सब्सक्राइब कर लीजे थैंक्स फॉर वाचिंग और टेक केर